नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप देख रहे हैं All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल। 100 gk gs के mcq लेकर आ गए हैं जो पिछले 30 साल से भारत के सभी एग्जामों में बार-बार आ रहे हैं। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इसलिए इनको अच्छे से याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा। सुपरफास्ट कम समय में आपके पूरे क्वेश्चन ये करा दिए जाएंगे। आपका सपोर्ट चाहिए, सपोर्ट करने के लिए केवल और केवल हमें मोटिवेट करने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक करिए और अपना प्यार दिखाइए। करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट बिना देर के हुए। प्लीज़ सभी मिलकर एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। पहला प्रश्न पढ़िए, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के विचार को कहां से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकारों का विचार है उसको संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। संयुक्त राज्य अमेरिका राइट आंसर है। 1024 बाइट किसके बराबर होता है? तो 1024 बाइट ये एक किलोबाइट या एक केबी के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर डी एक केबी राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की थी? तो बाबर के द्वारा मुगल साम्राज्य की स्थापना 1526 ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन नंबर बी 1526 ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा मुगल साम्राज्य की स्थापना के लिए। निम्न में से किसे ग्रहीय गति के तीन नियमों की अवधारणा का श्रेय दिया जाता है? तो ग्रहीय गति के तीन नियमों की अवधारणा का श्रेय दिया जाता है जोहानस केपलर को। ऑप्शन नंबर यहां पर डी जोहानस केपलर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। एक स्वपोषी जीव की कार्बन और ऊर्जा की आवश्यकताओं को किसके द्वारा पूरा किया जाता है? जैसे हमारे पेड़ पौधे हैं तो ये अपनी कार्बन और ऊर्जा की आवश्यकताओं को कैसे पूरा करते हैं? राइट आंसर हो जाएगा ये प्रकाश संश्लेषण करते हैं, इसके द्वारा अपने भोजन को कार्बन और ऊर्जा की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए। किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया था? तो बाबर के द्वारा सुल्तान इब्राहिम लोदी को 1526 ईस्वी में पानीपत की लड़ाई में पराजित किया गया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। एचआईवी का पूर्ण रूप क्या है? फुल फॉर्म क्या है एचआईवी का? आरआरबी 2018 का ये क्वेश्चन है। तो एचआईवी का फुल फॉर्म होता है human immuno deficiency virus. Option number यहां पर भी राइट आंसर हो जाएगा human immuno deficiency virus. Option number B right answer है। आकाशगंगा या मिल्की वे वर्गीकृत की गई है किसके रूप में? यूपीपीसीएस 2001। तो आकाशगंगा या मिल्की वे इसको <clears throat> सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में वर्गीकृत किया गया है। ऑप्शन नंबर ए सर्पिलाकार गैलेक्सी के रूप में। जीवाश्म वनस्पति विज्ञान में अध्ययन किया जाता है किसका? तो जीवाश्म वनस्पति विज्ञान में जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है।
निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? तो मूल अधिकार प्रदान करता है आपका अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। निम्नलिखित में से कौन धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है? तो याद रखिएगा धातु भी है लेकिन विद्युत का कुचालक भी है, वो है आपका lead. Option number C, lead धातु है लेकिन विद्युत का कुचालक है, विद्युत उससे होकर प्रवाहित नहीं होती। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है या किस युग की सभ्यता मानी जाती थी? तो हड़प्पा सभ्यता ये कांस्य युगीन सभ्यता मानी जाती है। ऑप्शन नंबर ए, कांस्य युगीन सभ्यता मानी जाती है हड़प्पा सभ्यता। समान पदार्थ के अणुओं के बीच के आकर्षण बल को क्या कहा जाता है? तो समान पदार्थ के अणुओं के बीच जो आकर्षण बल होता है इसको ससंजक बल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी ससंजक बल राइट आंसर है। शिक्षा के अधिकार को भारतीय संविधान में वर्ष डैश में एक मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा गया था। तो शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार बन गया था 2002 में। ऑप्शन नंबर डी 2002 में शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया गया था। किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? तो कोई भी प्रोग्राम हो, कंप्यूटर से रिलेटेड कोई प्रोग्राम हो, बग होता है एक error. Option number B error होता है बग। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। मैसूर महल किसका निवास स्थान था? तो याद रखिएगा जो मैसूर महल था ये आपका वाडियारों का निवास स्थान था। ऑप्शन नंबर बी वाडियारों का निवास स्थान राइट आंसर है। रोवा वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो रोवा वन्यजीव अभ्यारण्य त्रिपुरा राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी त्रिपुरा में स्थित है रोवा वन्यजीव अभ्यारण्य। शरीर के किस अंग का संबंध सूखा रोग या रिकेट्स से है? तो याद रखिएगा सूखा रोग या रिकेट्स से हड्डियों का संबंध है। ऑप्शन नंबर डी हड्डियों में हो जाता है रिकेट्स नामक रोग। Option number D. पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो पानीपत का जो युद्ध हुआ था उसमें बाबर की जीत का जो मुख्य कारण था वो था उसकी सैन्य कुशलता। ऑप्शन नंबर बी उसकी सैन्य कुशलता जीत का मुख्य कारण थी। निम्नलिखित में से क्या वेरीसेला जोस्टर नामक वायरस के कारण होता है? तो वेरीसेला जोस्टर नामक जो वायरस है, एसएससी 2019 का क्वेश्चन है, तो चेचक रोग होता है वेरीसेला जोस्टर नामक वायरस के कारण। ऑप्शन नंबर बी। आकाशगंगा या मंदाकिनी में तारों की संख्या कितनी होती है लगभग? तो आकाशगंगा या मंदाकिनी में जो तारे होते हैं एक लाख मिलियन तारे होते हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर ए एक लाख मिलियन प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, तारे लगभग होते हैं।
वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा को क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा, वनस्पति संवर्धन से संबंधित जो विज्ञान की शाखा होती है उसको हॉर्टिकल्चर कहा जाता है। यहां पर आपका option number D horticulture right answer हो जाएगा, वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा। निम्नलिखित में से किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? है अधातु लेकिन धातुई चमक पाई जाती है, तो याद रखिएगा ग्रेफाइट और आयोडीन ये दोनों अधातु हैं, इन दोनों में ही धातुई चमक पाई जाती है। याद रखिएगा ग्रेफाइट और आयोडीन दोनों ही अधातु हैं लेकिन इनमें ग्रेफाइट चमक पाई जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो मुख्यतः जो है कई जगह आपको यहाँ पर व्यापार भी मिलेगा और कई जगह कृषि भी मिलेगा, लगभग दोनों पर निर्भर थे। कई जगह आपको व्यापार मिल जाएगा, मोस्टली इसका सही आंसर है व्यापार। Option number A SSC CGL में आया था और व्यापार, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से किसने पहली बार विद्युत क्षेत्र की अवधारणा प्रस्तुत की थी? तो सबसे पहली बार विद्युत क्षेत्र की अवधारणा माइकल फैराडे के द्वारा प्रस्तुत की गई थी, ऑप्शन नंबर सी। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 43 बी को किस रूप में जोड़ा गया? तो भारतीय संविधान में जो अनुच्छेद 43 बी था इसको जोड़ा गया राज्य नीति नीति के निदेशक तत्व, ऑप्शन नंबर सी, राज्य नीति के निदेशक तत्वों के रूप में। मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा मेमोरी शब्द ये स्टोरेज से संबंधित शब्द है, ऑप्शन नंबर डी स्टोरेज से संबंधित शब्द है आपका मेमोरी शब्द। हिंदू पौराणिक मान्यताओं के अनुसार पट्टचित्र कला शैली किस भगवान को समर्पित है? तो ये भगवान जगन्नाथ को समर्पित है, ऑप्शन नंबर सी भगवान जगन्नाथ राइट आंसर है। निम्न में से किस मंदिर में आपको गोपुरम दिख जाएंगे? तो याद रखिएगा यदि आपको गोपुरम देखना है तो शिव मंदिर चिदम्बरम, यहां पर आपको गोपुरम दिख जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी शिव मंदिर चिदम्बरम राइट आंसर है। निम्न में से कौन सी बीमारी एक परजीवी के कारण होती है? तो एक परजीवी के कारण होने वाली जो बीमारी है ये आपकी है मलेरिया बीमारी, ऑप्शन नंबर बी मलेरिया परजीवी के कारण होती है, ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। बाबर की इब्राहिम लोधी पर विजय का कारण क्या था? तो बाबर जो इब्राहिम लोधी पर विजय प्राप्त की थी, राइट आंसर हो जाएगा आपका तोपखाना। तोपखाने थे, तोपखाने का यूज किया गया, यही विजय का कारण था। ऑप्शन नंबर डी तोपखाना प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। या सैन्य कुशलता आए तो तोपखाना भी उसी के अंतर्गत आता है कि सेनाओं के पास तोपखाने थे। निम्नलिखित में से कौन सा संक्रामक रोग है? एसएससी 2018 का क्वेश्चन। तो याद रखिएगा यहां पर आपको जो रोग दिए गए हैं उसमें से खसरा एक संक्रामक रोग है, ऑप्शन नंबर बी खसरा एक संक्रामक रोग है।
जीवों एवं वातावरण की अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो जीवों एवं वातावरण की अंतर अभिक्रिया से संबंधित शाखा पारिस्थितिकी कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी पारिस्थितिकी राइट आंसर हो जाएगा। प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा, प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड आकाश गंगा को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी आकाश गंगा को प्रायद्वीपीय ब्रह्मांड कहा जाता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? तो राष्ट्रपति के पद के लिए पुनर्निर्वाचन की योग्यताएं अनुच्छेद संतावन फिफ्टी सेवन, ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद संतावन राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन उपधातु है? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से उपधातु कौन सी, मतलब सेमीकंडक्टर, तो आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ ये सभी उपधातु की श्रेणी में आती है। ऑप्शन नंबर डी ये सभी की सभी उपधातु हैं। Option number D right answer है। हड़प्पा सभ्यता के निवासी कहाँ रहते थे? तो हड़प्पा सभ्यता के निवासी ये शहर में रहते थे, ये शहरी सभ्यता थी। ऑप्शन नंबर बी शहरी लोग थे हड़प्पा सभ्यता के निवासी। दोस्तों क्वेश्चन आप देख ही रहे हैं कितने शानदार क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आ सकते हैं। और हमने देखिए हर एग्जाम में gk और gs आता है, साइंस आती है, gk आता है हर एग्जाम में। आपके लिए हमने दस हजार gk के mcq क्वेश्चन तैयार किए हैं। कितने? एक नहीं, दो नहीं, दस हजार क्वेश्चन। और ये दस हजार क्वेश्चन आपको तीन सौ रुपए की pdf पड़ेगी। pdf बना ली गई है, सभी को pdf व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से सब लोग व्हाट्सएप चलाते हो, व्हाट्सएप पर pdf भेज दी जाएगी। तीन सौ रुपए की pdf है, फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। जो हमारे चैनल पर शुरू से जुड़ा है उसके लिए भी, और जो नया पहली बार आया उसको मिल जाएगी। कितने क्वेश्चन मिलेंगे? दस हजार क्वेश्चन। रट लोगे ना तो gk gs महा स्ट्रांग हो जाएगी हर सब्जेक्ट में। जिसको भी pdf चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना, कॉल कर लेना, मैसेज कर देना, या व्हाट्सएप पर आप संपर्क कर सकते हो नीचे दिए गए नंबर पर। जरूर ले लेना पढ़ने वाले बच्चे, आपके एग्जाम में फंस सकते हैं ये क्वेश्चन। विद्युत द्विध्रुव का कुल आवेश कितना होता है? इलेक्ट्रिक डाइपोल बोलते हैं इंग्लिश में, तो इलेक्ट्रिक डाइपोल या विद्युत द्विध्रुव जीरो आवेश होता है उस पर। ऑप्शन नंबर बी जीरो आवेश होता है, याद रखिएगा। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद निदेशक सिद्धांतों के अनुप्रयोग के बारे में बताता है? तो निदेशक सिद्धांतों के अनुप्रयोग के बारे में अनुच्छेद नंबर सैंतीस बताता है। ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद सैंतीस ये निदेशक सिद्धांतों के अनुप्रयोग के बारे में बताता है। पीसी का अर्थ क्या होता है? तो पीसी का अर्थ होता है आपका व्यक्तिगत कंप्यूटर, पर्सनल कंप्यूटर, व्यक्तिगत कंप्यूटर होता है पीसी का अर्थ। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है। निम्न में से किसने लंदन में sir William Hutt Curzon Wyllie की हत्या की थी? तो sir William Hutt Curzon Wyllie की हत्या लंदन में की गई थी मदन लाल ढींगरा के द्वारा। Option number C Madan Lal Dhingra right answer है।
निम्न में से कौन सा या कौन सी अंतर्जनित बलों का परिणाम नहीं है? तो अंतर्जनित बलों से भूकंप आ सकता है, भूस्खलन मतलब ज़मीन खिसक सकती है, ज्वालामुखी विस्फोट भी हो सकता है, समुद्री तरंग ये आपके सूर्य चंद्रमा गुरुत्वाकर्षण के कारण आता है, समुद्री तरंग जो ज्वार भाटा कहलाता है। बाकी सभी अंतर्जनित बलों से हो सकता है, भूकंप आ सकता है, ज़मीन खिसक सकती है, इसको भूस्खलन बोलते हैं, और ज्वालामुखी विस्फोट हो सकता है। निम्न में से कौन सी जल में विद्युत जल में घुलनशील विटामिन है? यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से जल में घुलनशील विटामिन देखेंगे तो विटामिन सी ये जल में घुल जाता है, option number C vitamin C जल में घुल जाती है। बाबर ने प्रसिद्ध तुलुगमा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया? तो बाबर ने प्रसिद्ध तुलुगमा जो नीति थी उसका प्रयोग पानीपत के प्रथम युद्ध में किया था। ऑप्शन नंबर सी पानीपत का प्रथम युद्ध राइट आंसर है। एड्स मानव प्रतिरक्षाहीनता विषाणु के द्वारा होता है, जिसको एचआईवी बोलते हैं। किस प्रकार का विषाणु है ये? तो एड्स जो है ये रिट्रो विषाणु कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए, एचआईवी जो विषाणु है ये रिट्रो विषाणु कहलाता है। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाता है? तो वनस्पति विज्ञान की शाखा जिसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है फाइकोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी। तारों के अतिरिक्त आकाशगंगा में पाए जाते हैं क्या? तो तारों के अतिरिक्त आकाशगंगा में गैस भी होता है एवं धूल के कण भी होते हैं। ऑप्शन नंबर सी गैस एवं धूल के कण राइट आंसर है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी दी गई है? तो भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है हमें अनुच्छेद 19 के अनुसार। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 19 राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन एक यौगिक है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से वायु, पारा, ओजोन और अमोनिया। अमोनिया एक यौगिक है। ऑप्शन नंबर डी अमोनिया एक यौगिक है। सिंधु सभ्यता के घर किसके बनाए जाते थे? तो सिंधु सभ्यता के घर ईंटों के बने घर हैं। ऑप्शन नंबर ए ईंटों के बने घर हैं सिंधु सभ्यता के घर। निम्नलिखित में से किसे गॉस नामक इकाई में मापा जाता है? तो गॉस नामक इकाई में मापा जाता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण को। ऑप्शन नंबर ए विद्युत चुंबकीय प्रेरण को गॉस नामक इकाई में मापा जाता है। अमित भारत में लोकसभा चुनाव लड़ना चाहता है। निर्वाचन क्षेत्रों की अधिकतम सीमा कितनी है जहां जहां से अमित चुनाव लड़ सकता है? तो याद रखिएगा अमित हो चाहे कोई भी हो, ज्यादा से ज्यादा दो जगह से लोकसभा के लिए खड़ा हो सकता है। ऑप्शन नंबर सी अधिक से अधिक दो जगह से लोकसभा का चुनाव लड़ा जा सकता है। सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर बताइए। तो सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर होते हैं। Option number A super computer right answer हो जाएगा। वीर सुरेंद्र साई निम्न स्थान के रहने वाले एक स्वतंत्रता सेनानी थे। तो वीर सुरेंद्र साई ये उड़ीसा में रहने वाले एक बहुत फेमस स्वतंत्रता सेनानी थे। Option number D.
आलू यट्टू किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आलू यट्टू नागालैंड राज्य का लोक नृत्य है, ऑप्शन नंबर बी। जीव विज्ञान कौन सी इनमें से जीव विज्ञान की शाखा है जिसमें कवक या फंगी का अध्ययन किया जाता है? तो कवक या फंगी का अध्ययन माइकोलॉजी में किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए। माइकोलॉजी में कवक या फंगी का अध्ययन किया जाता है। बाबर की मृत्यु कब और कहां हुई? तो बाबर की मृत्यु 1530 में आगरा में हुई, 1530 ईस्वी आगरा राइट आंसर है। चेचक के टीके की टीका किसने प्रदान किया? तो चेचक का टीका एडवर्ड जेनर ने प्रदान किया, option number A Edward Jenner right answer है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट डैश की एक इकाई है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये आपकी ऊर्जा की एक इकाई है, ऑप्शन नंबर डी ऊर्जा की इकाई है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। निम्न में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक सदस्यों में से एक थे? तो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक थे Ram Prasad Bismil ji, option number A Ram Prasad Bismil ji इसके संस्थापक के सदस्यों में से एक थे। चुंबकीय डिस्क पर किस पद, पदार्थ की परत होती है? तो सीडी जो होती है आपकी चुंबकीय डिस्क, उस पर आयरन ऑक्साइड की परत होती है, option number A iron oxide right answer है। निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्य विधानमंडल में दो सदन हैं? तो राज्य विधानमंडल में दो सदन है आपके महाराष्ट्र राज्य के, ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र राज्य के राज्य विधानमंडल में दो सदन हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान तांबे की खान के लिए बहुत ज्यादा फेमस है? तो तांबे की खान के लिए फेमस है आपका खेतड़ी, ऑप्शन नंबर एक खेतड़ी, ये तांबे की खदान के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। सिंधु घाटी की सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो सिंधु घाटी की सभ्यता जो थी, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए, मिस्र की सभ्यता के समकालीन थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता की भी समकालीन थी, चीन की सभ्यता की भी समकालीन थी, ग्रीक की सभ्यता के समकालीन नहीं थी। बाकी तीनों के, ये तीनों मतलब मिस्र, मेसोपोटामिया, चीन और सिंधु, ये सभी एक समय की सभ्यता हैं। निम्न में से किसकी विमा रैखिक संवेग की विमा के समान होती है? तो रैखिक संवेग की विमा के समान होगी आवेग की विमा, ऑप्शन नंबर सी आवेग की विमा राइट आंसर है। निम्नलिखित में से वह कौन सा मानक साधन है जिसके द्वारा भारत में चुनाव कराए जाते हैं? तो भारत में जो चुनाव होते हैं वो होते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के द्वारा, option number C electronic voting machine right answer है। कंप्यूटर में किस, कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किससे मापते हैं? तो कंप्यूटर में किसी भी शब्द की जो लंबाई मापा जाता है वो बिट में मापते हैं, ऑप्शन नंबर बी बिट में मापते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो दयानंद सरस्वती जी के बारे में उन्होंने सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक लिखी है, ये सत्य है। वे ब्रह्म समाज के संस्थापक हैं, ये गलत है। ब्रह्म समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने नहीं करी है। बाकी सभी चीजें जो हैं उनके बारे में सत्य हैं।
बाघमारा कीट भोजी घटपर्णी पिचर प्लांट अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो ये आपका पड़ता है घटपर्णी या पिचर प्लांट अभ्यारण्य मेघालय में। ऑप्शन नंबर बी मेघालय में है पिचर प्लांट अभ्यारण्य। गुर्दे की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई बताइए। तो गुर्दे की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई आपकी नेफ्रॉन या वक्काणु, ऑप्शन नंबर बी। भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो भारत के अंदर मुगल साम्राज्य का संस्थापक था आपका Babur, option number A Babur right answer है। निम्नलिखित में से कौन सा एक महामारी जनित रोग नहीं है? तो याद रखिएगा पोलियो ये एक महामारी जनित रोग नहीं है। ऑप्शन नंबर सी पोलियो महामारी जनित रोग नहीं है। आकाशगंगा है एक क्या? तो आकाशगंगा तारों का एक विशाल समूह है। ऑप्शन नंबर बी तारों का एक विशाल समूह। फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो फूलों के संवर्धन के विज्ञान को फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। Option number B floriculture right answer है। एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो एक ही प्रकार का परमाणु प्राकृत तत्व में मिलेगा। ऑप्शन नंबर सी प्राकृत तत्व राइट आंसर है। संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है? तो भारत एक राज्यों का संघ है, अनुच्छेद एक में यह उल्लिखित है। ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद एक राइट आंसर है। सिंधु घाटी की सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहां से मिले हैं? तो सिंधु घाटी सभ्यता घोड़े के अवशेष मिले हैं सुरकोटदा से। Option number A Surkotada right answer है। बल की दिशा में विस्थापन के साथ बल के गुणनफल द्वारा क्या निरूपित किया जाता है? तो बल की दिशा में विस्थापन के साथ बल का गुणन कार्य कहलाता है। याद रखिएगा कार्य, ऑप्शन विस्थापन, विस्थापन गुणित बल, ये जो है आपका कार्य होता है, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानूनों के समान संरक्षण और कानूनों के समक्ष समानता प्रदान करता है? तो अनुच्छेद नंबर चौदह क्या प्रदान करता है ये? कानूनों के समान संरक्षण और कानूनों के समक्ष समानता, ऑप्शन नंबर सी। मेगाबाइट में क्या मापते हैं? तो जो मेगाबाइट है इसमें हम मापेंगे कंप्यूटर की स्मृति क्षमता, ऑप्शन नंबर डी। कंप्यूटर की स्मृति क्षमता को मेगाबाइट में मापा जाता है। निम्नलिखित में से कौन किताब उल हिंद का लेखक था जिसने अपने पुस्तक में आरंभिक ग्यारहवीं शताब्दी के भारत का महत्वपूर्ण विवरण दिया था? तो किताब उल हिंद, इसका लेखक Al Biruni, option number B Al Biruni right answer है। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में स्थित है? तो लद्दाख में स्थित है आपका हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन नंबर डी हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, ये आपका लद्दाख में स्थित है। लसिका या लिम्फ डैश पर आक्रमण करता है, तो लसिका या लिम्फ ये बैक्टीरिया जिसको जीवाणु बोलते हैं पर आक्रमण करता है, ऑप्शन नंबर डी। बाबर ने भारत पर किस वर्ष ईस्वी में आक्रमण किया? तो बाबर ने भारत पर 1526 ईस्वी में आक्रमण किया, ऑप्शन नंबर सी। रोगों को फैलाने वाले कीटों को क्या कहा जाता है? तो जो रोगों को फैलाते हैं उन कीटों को वेक्टर कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। जो रोगों को फैलाते हैं उन कीटाणुओं को वेक्टर कहा जाता है। हमारा सौरमंडल किस आकाशगंगा में स्थित है? तो हमारा सौरमंडल मंदाकिनी आकाशगंगा में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए।
डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो डेंड्रोलॉजी ये झाड़ियों से इसका संबंध है, ऑप्शन नंबर सी, झाड़ियों के अध्ययन से संबंधित है डेंड्रोलॉजी का। संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है, ऑप्शन नंबर डी। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी अनुपात में मिला देने से क्या बनता है? तो शुद्ध पदार्थों को किसी अनुपात में मिला देंगे दो या दो से अधिक, मिश्रण तैयार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? तो कालीबंगन आपका पड़ता है राजस्थान राज्य में, ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान राज्य में है कालीबंगन। एक फ्यूज निम्न में से किसके, किससे विद्युत परिपथ की सुरक्षा करता है? तो एक फ्यूज अतिभारण या ओवरलोडिंग से विद्युत परिपथ की सुरक्षा करेगा, ऑप्शन नंबर डी। भारतीय संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ऑप्शन नंबर सी, भारत का राष्ट्रपति राइट आंसर है। स्टोरेज माध्यम की इकाई की क्षमता की इकाई क्या है? तो स्टोरेज माध्यम हम बाइट में मापते हैं, option number A, byte right answer है। लंदन में द्वितीय, एक सेकेंड, स्टोरेज माध्यम को हम जो मापेंगे राइट आंसर हो जाएगा आपको, हाँ टीबी, जीबी, टेराबाइट, गीगाबाइट, मतलब बाइट में मापते हैं, ऑप्शन नंबर ए बाइट यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सही है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखिए, लंदन में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन निम्नलिखित में से किस वर्ष में आयोजित हुआ? तो आपका दूसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन में आयोजित हुआ था 1931 में, ऑप्शन नंबर सी, 1931 में दूसरा गोलमेज सम्मेलन आयोजित किया गया था। अभिसारी परतों के किनारे के टकराव द्वारा किसका निर्माण होता है? तो अभिसारी परतों के किनारे के टकराव के द्वारा पर्वतीय संरचनाओं का निर्माण होता है, ऑप्शन नंबर सी। गर्भनाल में कितनी धमनियां या आर्टरीज होती हैं? तो गर्भनाल में दो धमनियां होती हैं, ऑप्शन नंबर बी, गर्भनाल में दो धमनियां होती हैं। वह जीव जो पौधों व जंतुओं में रोग उत्पन्न करते हैं क्या कहलाते हैं? तो वे जीव जो पौधों और जंतुओं में रोग उत्पन्न करते हैं रोगजनक जीव कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर ए। आकाशगंगा मंदाकिनी सबसे पहले देखी थी, तो आकाशगंगा या मंदाकिनी सबसे पहले गैलीलियो ने देखी थी, option number A Galileo right answer है। और ये रहा आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन, आपको कमेंट करके बताना है कि पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है। पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? ए और बी में से एक आंसर सही है, कमेंट करो। एंथोलॉजी या फिर एग्रेस्टोलॉजी, इनमें से एक आंसर सही है, कमेंट करके बताओ। पहली बार जो चैनल पर आया है रोज सौ सौ क्वेश्चन के ऐसे ही सुपर फास्ट वीडियो लगाना चाहता है, सौ क्वेश्चन हमने आपको कम से कम आधे घंटे से भी कम बीस मिनट में करीब करा दिए हैं, आपको और कहीं किसी चैनल पर नहीं मिलेगा। तो यदि आप लगाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और रोज यदि आप देना चाहते हो तो दोस्तों को भी शेयर करो। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।